जहारखन PGT एक्जाम से रिलेटेड देखी फिर एक बहुत बड़ा अपडेट आया है हम लोग यह देखेंगे कि आंसर की के बाद जो फाइनल आंसर की आया उसके बाद भी बहुत सारे कोईश्चन के जो रॉंग अंसर दिये जा रहे थे तो फिर काफी सारे बच्चों ने अ इसका रिफरेंस भी दिया था तो आज उसका ँपल मिल गया कह सकते हैं और वह और सारे इसको Anytime को बहुत भी आ चुका है जिसमें जो बच्चे क्वालिफाई किये हैं उनका डॉकुमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है तो बागी सब्जेक्ट कभी अब होगा इसके बाद आज हम देखेंगे कि मैं बात करूंगा मैत का ठीक है और भी दूसरा सब्जेक्ट का दिया हुआ है बट म उस पर भी बच्चे कोशिश करेंगे कि उनको उसका सही रिवाड मिले इसलिए कि किसी भी कंडिशन में रॉंग क्वेश्चन या क्वेश्चन का रॉंग आंसर पर तो बहाली नहीं किया जा सकता ठीक है देखें अब यहां पर क्या है जैसे आप यह पूरा देख रहे के साथ आपने मैच किया अब उसके बाद जो अब्जिक्शन देज हुआ था ठीक है तो उसके बाद जो है अब संसोधित अंतिम उत्तरकुंजी और उसका जो रिफ्रेंस है वह आपको यहां पर दिया जा रहा है ठीक है पाई देख लेते हैं जिसे देखो यहां पर कौन-क करके सी किया जा रहा है ठीक है और फिर दिखेगोमिक्स में दो जी क्वेस्चन हैं आट degas जैसे और अजीब तरह का यह एक्जाम भी फिल हो रहा है सुरू से मैं कहते आ रहा हूं कि आप देखिए यहां पर क्या दिया गया है आप जब मैत का देखेंगे यह पूरा लिस्ट तो पहले देखो कि नंबर ओफ क्वेश्चन कितना है ठीक है तो इसे घुमाते जाएंगे अजीब लगेगा यहां पर 28 को मैं कर्यक्ट किया गया इससे पहले घुक्र करेक्ट किया गया था और अभी जैसा मैंने अपको बताया कि जैसे कुछ युशक्ष्ट याद है पूरा आया है अब बच्चे और इसही परकार बच्रe को भण निकाल करके देंगे का सर यह क्व पर भी बात करेंगे तो बट फिर भी यह कहते हैं कि हम 90 परशेंट जो है वह सक्सेस कर गए है अपने मेहनत पे और बच्चों ने भी काफी मेहनत किया था रिफ्रेंस निकाल निकाल करके दिखाया गया था कि इजी और लॉलीपॉप क्वेशन का आंसर को आप गठा रहे थे उसका और आंसर आप दे रहे थे तो वह तो बिल्कुल गलत था बड़ देख लेते हैं कौन-कौन सा क्वेशन यहाप है तो बहुत बड़ा 28 क्वेश्चन पर बताईए आप दे रहे हैं अपना क्लारिफिकेशन तो पहले तो आपको यह देना चाहिए था मतलब एक होता है तो बहुत तो बहुत तो बहुत तत्सके बाते हैं और फिर उसके बाद आप सुरू में घलत आंसर दे रहे हैं तो उस पर किसी कीमत पे कोई भी नहीं चाहाएगा कि वैकेंजी हो ठीक है खेर अब इसको करेक्ट करने का कोशिश किया गया है और उमीद करते हैं जो कुछ रह गया है उसको भी करेक्ट करना चाहिए लेकिन अब यह लग रहा है कि रिजल्ट इसके बाद दे दिया जाएगा बट अगर कोई एक-दो नंबर से रह जाता है और वह एक-दो इजी कोश्चन है जिसके वजह से वह रह जाएगा तो फिर वह तो कोई ना कोई दर्वाजा जो है खट खटाएगा कि भाई हमको नयाए मिलना चाहिए तो आप देखिए यहां पर जैसे एक यह कोश्चन था ठी 21 अगस्त में और एक हुआ था 1 सेप्टेम्बर में ठीक है तो आप देख लेना कौश्चन आइडी जो है किस डेट में है पर हम यहां पर कोश्चन जो हमको याद है उससे हम काम कर रहे है जैसे यह कुश्चन था कि जो है कौन आपका डीकलरेटिव स्टेटमेंट है तो इस सब्सक्राइब तो इसमें हम देखे थे कि यह जो आंसर की यह दे रहे थे बी नमबर तो इसलिए नहीं था कि जाहिर से बात यह तभी होता जब हमको एका पावर 2 एक्स और एका पावर 3 एक्स मिलता ठीक है इसका सी एफ में बट ऐसा था नहीं तो वहां पे चलो इन्होंन पहले तो ऐसे लग रहा था कि भाई कौन कोश्चन में अब सारे सब्जेक्ट के टीचर मिल गया बट क्या मैत का टीचर नहीं मिला था एक तो क्वेश्चन देखिए एक्कॉर्डिंग टू जो पैटर्न है सले बसका उसके एक्कॉर्डिंग क्वेश्चन नहीं ठीक है फिर जो है यह अच्छा एक्स्परियंस नहीं रहा इसका अब देखिए फिर क्या है जिसे वीच आफ फॉलिविंग इस नौट एल पीपी एल पीपी से कौन जो है असोसियेटेड नहीं है तो हम बोलते आ रहे थे बहुत आसान चीज़ है कि अंसर पहले इसको भी करेक्ट कर लि पहले आपका करेक्ट हो रहा था तो इसके कोई मतलब नहीं है जो बच्चे आ रहे हैं तो उसके कट आफ क्या रहेगा यह भी बात कर लेंगे तो खेर हम लोगों की कोशिशन यहां पर काम्याब हुई है फिर देखिए यहां पर यह जो कोश्चन था वह एल पीपी वाला ज पहले जो बच्चों का क्वांटिटी आ रहा था वह अब करेक्ट होगा ठीक है चुकि पहले यह रॉंग को आप लोग करेक्ट ले रहे थे चुकि यही आंसर की था बट अब इसको एकॉर्डिंग आप देख लो कि कि कितना कुश्चन आपका करेक्ट हो रहा है ठीक है तो अब टू आपका करेक्ट होना चाहिए तो इसको करेक्ट कर लिया गया है तो इसको करेक्ट कर लिया गया है इसको तो रॉंग करके आगे बढ़ना मुंकिन ही नहीं था ठीक है तो पहले यह सब दिया जा रहा था अब यह सब ऑप्शन हट गया अब यह करेक्ट ऑप्शन इधर आ रहा है ठीक है अब देखिए यहां पर फिर क्या है हम यह देखते हैं कि वह एक अगें जो कोश्चन हो था हमारा के जेट टेन में नंबर ऑफ आइडियल्स कितने होते हैं तो सिंपल होता है टेन का डिवाइजर है वान टू हो जाएगा और फाइव और टेन हो जाएगा ठीक है तो फूल डिवाइजर होता थी हम अब इसको करेक्ट कर लिया गया काप अच्छी बात है अब द अब इसके अकॉर्डिंग मैच करेंगे यहां पर भी अगेंस ही कर लिया गया है ठीक है फिर आप देख सकते हो इंप्टी सेट बहुत सरे बच्चे बोल रहे थे ठीक है तो मैं पहले ही कह चुगा था आपको कि इंप्टी सेट बांडे होता है आप इसको अन्बांडेट कै नहीं कर सकते हैं फिर ये लॉजिकल एक्सपरेशन वाला ही भी अमों देखें ठीक हां ये पहले यह सीपर बीकूY करेक्ट कर रहे थे हाना के वह पे और ऑप्षुन था वह भी क्या था वह आपका ऊपेन शेंट नहीं था ओके तो अब चुकिकी मोर दन ओन ऑप्षिन करेक गया यानि यह सब को इसका नमर मिल लाएगा और अब देखिए अब यहां से benefit to all शुरू हो रहाएं अब गिनते चलिए ठीक है question number 14 से देखिए आप गिनिए यह benefit to all कर दिया गया है 15 को भी benefit to all कर दिया गया है आप इधर देखते जाओ ठीक है फिरी में सबको number दिया जाएगा और इतने बड़े और इतने अच्छे एक्जाम में यह बिल्कुल ही अच्छा चीज नहीं है ठीक है कि भाई सबको आप इसी क्या number क्या बाटना है देखिए बच्चे पढ़ करके आते हैं एक्जाम देने के लिए उनको एक्जाम किलियर करना होता है कॉंपर्टिशन जब होता है तो काफी मज़ा आता है अब इसमें चलो बहुत फरक तो नहीं पड़ेगा लेकिन मैंने वही बताया कि वह जो मिंटली फरक पड़ता है एक्जाम के दिन में एक्जाम के टाइम में के कुश्चन की क्लारिटी ना होना या मोर देन वन ऑप्श आप यहां पर यहां पर वन टू कोश्चन हो गया इधर आप देख लिए थी फॉर फाइट शिक्स सेबेन एट नाइन टेन एलेवन तुवेल थार्टीन फोर्टीन फिफ्टीन तो टोटल हम यहां पर देख रहे हैं कि फिफ्टीन कोश्चन ठीक है अब यह कोश्चन 21 अगस्टवाले को ठीक है यह कोश्चन इस आंसर की के एकॉर्डिंग 6 कोश्चन का नंबर सबको दिया जाएगा 1 सेप्टेंबर में और 9 कोश्चन का नंबर सबको दिया जाएगा 31 अगस्टवाले एकजाम में ठीक है और उसके इलावा मैंने आपको दिखा दिया कि यह benefit to प्रविश्ट काम्याम हुआ चुकि अभी भी 3-4 कोष्चन है एक तीस तारीक और एक तारीक वाले में मेरे को याद आ रहा है जैसे एक फर्टी फर्स्ट वाले में जो है एक कोष्चन था वह आपका यह सेमी गूरूप वाला याद है आपको कि अब कम से कम रॉंग आंसर पे सेलेक्शन वाली बात या रिजल्ट वाली बात नहीं आएगी अब कम से कम यहां से 80% फियर हो चुका है ठीक है और भी फिर होना चाहिए कोई भी एक दो कोष्चन गलत ना रह जाए एक दो कोष्चन के वज़ए से भी लोग रह जाते हैं उन पढ़ें हैं जिनके पास नॉलेज है नॉलेज इस पावर ठीक है नॉलेज इस लाइफ तो वह आपको वह आपको इनर्जी देता है वह आगे करता है तो अब यहां पर देख रहे हो कि फिर भी मैं यह बात करूं कि यह रिजल्ट लेकिन बहुत मजा नहीं आ रहा चुकि अ इधर आपका 7 इधर आपका 11 अगर इतना question का नंबर अगर फिरी में मिल रहा है तो आप डिफिनेटली जो पहले से हम लों का जो expected cut-off था वह भी आगे जाएगा कट-off पर फाइनली बात कर लेते तो देख रहे हैं संस्क्रित का दिया हुआ है संस्क्रित में भी यहां पर चार कोश्चन है जिसमें benefit to all है उसके बाद यहां पर एक जोग्रेफी है जिसमें एक question को correct किया गया ठीक है यह सारी बाते हैं यह आज का update है इसमें यह लिखा हु कोई जो है परिवर्तन आपक्षित नहीं है तो इसलिए उसको रखा गया है जो आंसर की पहले दिया गया था वही रहेगा ठीक है हिंदी सब्जिक का नहीं दिया गया है तो इसमें जो आपत्ती की गई है उसके लिए आपको जो है एक notification जल्दी ही आ जाएगा क्या उसमें क question तो उसमें अंतीम उतr कुण्जी में जो में जो अंसर की में तो ही रहेगा ठीक है अब जो है वही उसको आपकर ब्लत है तो हो उम्मीद करेंगे ठीक है और फिर हम देखिए यहां पर मोलता है जिसको मतलब कर रद किया गया है जिसको जिसको बेनिट किया गया है उस विसाय की परिच्छा में समलित अभियर्थियों को पुर्ण अंक परदान किये जाएंगे जो को चाहिए आप अटेम्ट किये थे नहीं किये थे उस सब को इक वली वह नंबर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा जैसे माल लीजिए अगर नौ कोश्चन जो है आपका बेनिफिट टू आल है तो अठारा नंबर आपको फिर ही मिलेगा सारे ही बच्छों को ठीक है इसी तरीके से अगर इधर आपका सिक्स को सारे ही बच्छों को टूल मिलेगा ठीक है अध्यम से ठीक है अब जो रिस्पॉंस सीट में था आपको उसमें भी सहमत्ती मतलब कर दिया गया है अब आप मिलाएंगे तो आपको मैच करेगा जो प्रॉब्लम आ रहा था रिस्पॉंस सीट में कि कुछ आपको गलप लग रहा था तो अब वह आप देख लिजेगा वह हो सकता है री डाउनलोड होगा तो आपको उसमें वह करेक्ट दिखेगा और यह डाउनलोड करने के लिए आप 10 जन्मरी तक ही कर लेना उसके बाद यह लिंक आपका हड़ जाएगा ठीक है तो बलता है प्राप्त आपतियों के आलोक में अभियर्थी को रिस्पॉंस सीट सब्सक्राइब कर दिया गया है आपको बताया जा रहा है तो यह आज का था इसका मतलब यह है जैसे इनके एक औरिंग जी एससी के एक औरिंग तो हम यही देख रहे है कि अब लगता है कि दो से तीन में यह हो सकता है कल ही से रिजल्ट बाकी का आना सुरू हो जाए लाइक मैथ बायो ठीक है चेमिस्ट बायो संस्क्रीट जो भी सबजेक्ट है आपका तो सबका रिजल्ट अब जो सब्सक्रीट अब देखिए अग्जाम हुआ है 31 अगस्त में और 1 सेप्टेंबर में और चुकि आप देख रहे हैं कि पहले इसको बैलेंस करना पड़ेगा अभी भी इसमें और नाइन कुश्चन को बेनिफिट टू आल है इसमें 6 कुश्चन बेनिफिट टू आल है और पह दूसरा भी है कि जो मेरा अपना स्टडी है हाला के दोनों कुश्चन लगभग इक्विवालेंट था ठीक है लगभग दूसरे के करस्पोंडिंग है बहुत ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है according to normalization बट फिर भी अगर प्लस पॉइंट फाइब भी अगर फाइदा मिलता है तो वह वन सप्टेमर वाले को मिलेगा तो इस तरह से का सकते हैं कि आप जो भी एक अपना लिष्ट बना रहे हैं कि मेरे को इतना नंबर आएगा या इतना कोश्चन करेक्ट है उसमें minor बट वन सप्टेमर वाले को benefit होगा ठीक है और इस तरह के से इसको balance किया जाएगा तो वन सप्टेमर में भी उसके equivalent आ जाएगा तो यहां से यह बढ़ करके जो है 106 आ जा रहा है ठीक है यह हमें इसको कह सकता हूं 152 110 तो 105 से लेके 110 तक यह जो है जेनरल का नया tentative cut-off है अम मुझको पूरा उमीद है कि जिन बच्चों का इसके range में आएगा ठीक है 106 105 110 वाले तो कंफर्म है 110 और उससे ऊपर वाले ठीक है यह तो आपके कंफर्म होंगे 110 से और यह इसके greater वाले ठीक है 1010 और greater इससे जिनका ज्यादा नंबर आ रहा है एक से दोस आ रहा हो तो बिल्कुल है फिर भी जो मेरे पास बच्चों का data है उसके according 105 से 110 वाले बच्चे भी अब आ जाएंगे ठीक है तो यह कट आफ रहने वाला है जेनरल का और अगर हम बात करने ओपी सी में तो बीसी में बीसी वन बीसी टू के बहुत गैप तो नहीं रहेगा लेकिन यह 96 200 हो सकता है ठीक है इसमें आपका बीसी टू का इसी टू का हो जाएगा और बीसी वन का अगर बात करें तो इस्ती का भी बहुत ज्यादा नीचे नहीं जाएगा चुकिए एक्वाइब टू नाइटी यह स्टी का कट आफ हो सकता है और जो टीचर्स हैं टीजीटी से पीजीटी में जा रहे हैं तो उसमें चुकी यहां तक मेरे को अभी है ठीक है तो क्वांटिटी कम ह है एकजामिनी में जो पास करने वाले हैं फिर भी मेरे को लगता है कि एटी टू एटी फाइब जाएगा तो इसके आगे पीछे हो सकता है तो इसलिए और किसीको हौपलेस नहीं होना है अगर हैंड्रेड नंबर भी किसी का आ रहा है तो वह बिल्कुल उमीद जगा करके रखो चुकि सारे भरे जाने तीजीटी में जो सीट खाली रह जाएंगे तो सीट सारे भरे जाएंगे और डेफिनिटली डेटा 100% हमारे पास नहीं होता और जो बच्चे बिल्कुल भरुसेमंद हैं जो अपना मार्क्स इतना आ रहा है तो उसके एकॉर्डिंग मैं जो देख रहा हूं ठीक है तो वह यह है कि 105-110 में उनका आ जाएगा ठीक है और इसके बीच में जिसका आता है तो मैं तो यहीं उम्मीद करूंगा कि जो भी बच्चे का यह रिजल्ट आता है तो हम उसको भी देखेंगे बट अभी यही फाइनल बोलूंगा कि अभी रिजल्ट नहीं आया तो कोई यहां से लेकर के बिल्कुल फरस्ट्रेट ना हो जाए और जो है किसी भी तरह का कोई हमको अभी गलत रॉंग नहीं सोचना है ठीक है तो पॉ सब्सक्राइब कीजिए पढ़ते रहेंगे अगर आप पढ़ते रहेंगे तो डेफिनिटली एक नायक एक्जाम आपके हिस्से में जूरू रहेंगा आप गोल जूरू करनेंगे थैंक्यू वेरी मच